कश्मीर के अलगाववादी नेता यासीन मलिक को एनआईए की एक अदालत ने टेरर फंडिंग के मामलों में दोषी करार देते हुए उम्र कैद की सज़ा सुनाई है. इससे पहले 19 मई को अदालत ने यासीन मलिक को टेरर फंडिंग के मामलों में दोषी करार दिया था, लेकिन सज़ा सुनाने के लिए 25 मई का दिन तय किया था. यासीन मलिक पर देश के विरुद्ध युद्ध छेड़ने, आपराधिक साजिश रचने और गैर कानूनी गतिविधियों में शामिल होने जैसे संगीन आरोप थे. उन्होंने अदालत में अपने ऊपर लगे सभी आरोपों को स्वीकार कर लिया था. इसके बाद पिछले गुरुवार को एनआईए कोर्ट के विशेष न्यायाधीश प्रवीण सिंह ने मलिक को गैरकानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम यानी यूएपीए के तहत आरोपों में दोषी ठहराया था. यासीन मलिक को यूएपीए की धारा 16, धारा 17, धारा 18 और धारा 20 के तहत दोषी पाया गया. इन धाराओं में आतंकवादी गतिविधि, आतंकवादी गतिविधि के लिए धन जुटाना, आतंकवादी कृत्य की साजिश रचना और आतंकवादी समूह की या संगठन का सदस्य होने जैसे अपराध शामिल होते हैं. Yasin Malik Jammu Kashmir liberation front यानी JKLF के अध्यक्ष तो थे ही, साथ ही इसके संस्थापकों में से एक थे. इस संगठन ने 90 के दशक में कश्मीर घाटी में सशस्त्र उग्रवाद का नेतृत्व किया था. बाद में उन्होंने हिंसा का रास्ता छोड़ दिया और बातचीत का रास्ता अपनाया. 1966 में श्रीनगर में जन्मे मलिक अभी तिहाड़ जेल में कैद हैं. वो कई बार जेल जा चुके हैं. पहली बार उन्हें जब जेल भेजा गया था तब उनकी उम्र केवल 17 साल थी. उनका दावा है कि उन्होंने 1980 में भारतीय सुरक्षा बलों द्वारा हिंसा को देखने के बाद हथियार उठाए थे. वो 1983 में घाटी में उस समय लोगों की नज़रों में आए जब उन्होंने श्रीनगर में वेस्टइंडीज़ के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच को बाधित करने की कोशिश की. वो गिरफ्तार कर लिए गए, जिसके बाद वो 4 महीने तक जेल में रहे.